मैं गाउं की गोरी हूँ मैं खेतों की रानी हूँ मैं इस मिती की बेकी हूँ मैं इसके दीवानी हूँ जो आसों से लिखी जाए जो आसों से लिखी जाए मैं वो फिन पहानी हूँ सखे होसी गईा में गए सखे होसी गईा में गए पिछली किस्त में आपने देखा जून ससराल में हो रहे सारे मजालिम और ज्यादतियां चुप चाप सह लेती है और इस पर ढ़ाय जाने वाले मजालिम का सिलसला दराज होता जाता है इधर अबदी रथर बेटी के गरताइफ और दीगर सामान लेकर निकलने ही वाला होता है कि एक शुख्स जून और उसके ससराल वालों के दरमियान तनाजिका किस्स सुनाता है और उसे गाउं की पंचायत के सामने हाजिर होने के लिए कहता है जून की माँ पर सकता तारी हो जाता है फिर क्या हुआ आईए देखें बेटी पापा लेड़ी बच्ची पापा और्टी किस्ने कर दिया हालत तुम्हारी किसकी मजाल फिव शहालेगिरी हाथ हुआठ उठाया है बोल मेरी बच्ची टिए नहीं बाबा किसी नहीं भी नहीं क्लमे चलते जलते पधरों पे गयाए ठीच देखो बाबा और अब तुम्हें बिल्कुल ठीख हों जो बलुकल ठीख हों बाबा है हम को घर पे माद ठीक है ना हैं मेरी बच्छी इस कहां सेわか đến रुपर है तुमने इतना सर्द है कि मैंने तुम्हें अंधे ए कुम है में डखेल दिया मेरी बच्छी लग कितना बनसीब हो मेरी बच्ची में कितना बनसीब हो। इढ़ रऊ यह बाबा देखें देखें मैं त्व टींग पखया हम थाकिनिबाबा हुण्ग भाबा लुए बच्ची को हुझ यह नहीं है अरे यह सब जोंसे मेरा लगते जिघरचीन ना चाहती है नेरी विट जूट बोलती है हुझ वेली बभूज जून ऐसी नहीं ऐसी नहीं है तुप रहा हुझ यह क्ला दिन खेतों में लगे रहते हैं हुजूर ये तो इतनी बदमिजाज हो रहा थे कि अपने शोहर तक कुमार ने दोड़ती है तौबा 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 ना दुनिया में कभी ऐसा देखा ना सुना मेरी मेरी बीवी की जबान तो जहर उगलती है हुजूर इसने अपना घर नहीं बसाया अब बहू का घर उजाड़ना चाहती है मेरी माँ सच कह रही है नहीं चाहिए मुझे इस जैसी बीवी अरे ये तो मेरी किस्मत फूटी थी हुजूर जो इस जैसी जगडालू बीवी को मैंने अपने पल्ले बान दिया खुदायर रहम अब दिर अधर जी हुजूर क्या कहना है आपको एक बेटी के बाफ होने के नाते मैं क्या कह सकता हूं हुजूर मैं तो क्या ये सारा गाउं मेरी बेटी को जानता है अगर आज का ये इल्जाम भी मेरी बेटी के सर पे आता है तो ये तो इसकी कम नसीबी हुजूर हम तो लड़की वाले और लड़की वाले तो हमेशा पिष्टे ही रहते औरे कैसे बकारी के आज़ू बाबाहा कर ये आप सब लोगों कम बस में करना चाहते हैं ला हो लोला कुवत बहन कम अज़कम एक मजलूम बाप के आज़ूं की इज़त करना तो सिखो इज़त करे मेरी जूती अरे एक इस मनूज और तो हमारे घर में डाल दिया अब हमीजी इसकी इसकी करवाना चाहते हैं तुम लोग अपनी भीवी को समझा दे फते मुहमद नह कर लोगे तुम आजा मारो मैं भी देखता हूं बस करो खुदा के लिए मेरी इज़त कर जिनाज़ा मत ने कलवाओ अरे जनाज़ा अन लोगों का निकलेगा जिसने मेरे बच्चे की जिनकी को जहन्नम बना दिया है जहन्नम तो मेरी बेटी के मुकदर में लिखा है आप लो अजीजा अपनी जबान को लगाम दो नहीं तो में तो क्या कर लेगा तो क्या कर लेगा ज़ए जर्छा देख पर लोगे लड़ने लगपडो गए तो फिर सरपन्च क्या फैसला करेगाः मैं तो महीबठे हुदोर कोई ऐसा फैसला लीजिय जिससे किसी की पगड़ीबाश ठीक है अब दी राधर हम सब की यही राय है कि फिलहाल तुम अपनी बेटी को अपने साथ अपने घर ले जाओ और कुछ मुद्द तक अगर धोनों घर सुलह पर अमादा ना हुए तो फिर एकी सूरत बाकी रह जाती है वो है तलाक आव बेटी चलते हैं हम लोग हाँ चलते हैं अगर हमारी मुकदर में यही जिल्लत दुस्वाही लिखी है तो यहीं से यहां गाओं में हम लोग का दर्द समझने वाला कोई नहीं है कोई नहीं है चलते हैं अगर ले जाओ ले जाओ अपनी इस मनुज बेटी को आवे जैसा फांप वैसी पेटी अफोकर खुदा में है अच्चछष फ्रेटरों कौन? बढबा? मेरी पहले बढबा एदमभारत मेरी बेटी, इदमभारत, देखो, आज तो एद का दिन है, और आज के दिल लिखना पढ़ना बन, आज के सभी बच्चे अपने माबाप के पास बैचते हैं, व्य बाबा, मैं थोड़ी बच्ची ही हुए, अरे क्या हो गया मेरी बच्ची को, जिसका दिल इतना सा पुर्प इद्दधम मासूम हो तो बच्चा ही उता है तुम हो ही बच्ची अभी तुम्हारी उमर इसक्ञा है। नहीं जागा वक्ति तुम्हारी माने सुर्था से कुछ नहीं खाया है। तुम्हारे इंतिजार कर देगी। बाबा देखो आज एद कर दिन है और वो बहुत खुश है तुम रोगी तो फिर वो भी रो पड़ेगी और तुम तो इतनी बड़ी-बड़ी किताबें पड़ती हो तुम तो सबको नसीहत कर सको की और मैं तुम्हें क्या नसीहत दरूदा मैं ठहरा जाहिल किसान हुँ चलो चली बाबा अगर तुम लोगों ने जुनी को यहां लाने का जिकर भी किया ना मैं अपनी जान दे दूंगा मैं उस औरत का सामना नहीं कर सकता नहीं कर सकता मैं और वो और तो मुझे मारने का हर वक्त मंतर पढ़ती रहती है अफू कर खुदाया ना आसा मत बोल मेरे बच्चे तो जो चाहेगा हम वही करेंगे तुम मरने दो ने इस मुष्टंडे को तुमने इसे ज्यादा सरशड़ रखा है इसके वज़े से सारे गाउं में मेरा सर शर्म से चुक गया है तुम लोग भी एक ऐसी लग्की को घर की बहु बला के लिया है जो तुम्हारे छोड़े से घर से बहुत उंची थे और यही बात तो यह दोनों नहीं समझते और इनकी काम अकली पे मुझे मातम करना पड़ता है अरे मैंने क्या गलत किया है अरे अपने बच्चे की खुशी और उसके अबादी का ही सोचा ना मैंने तो हरे मां क्या कहती हो जोनी के साथ शाधी करके तो मैंने अपनी जिंदगी बरबाद कर दी मैं शवकत पद्री की वज़े से मजबूर हुआ और मैंने एक म अरे तकदीर के आगे बेबस हो गया बेचरा अब इस गाउं का कोई भी आदमी जून को वापस बुलाने का गुना नहीं करेंगा बेहतर है कदलबल के मौलवी साथ के पास जाकर इस मसले का शरही तूर पे निप्टारा कर दो अरे कोई जरूरत नहीं है कदलबल के मौलवी के पास जाने की यह जूनी तो उसी कदलबल के मौलवी के पास पड़ा करती थी वह मॉली भी उसी की तरबदारी करेगा तब तु क्या करेगा अजीज़े अच्छा है उसे वापस बुला के घर बसा ले मैं उसको आपने घर में नहीं बसा सकता वो हर पल मुझे मारने की साजिश करती रहती है देखो ना मैं उसको आजाद करूंगा और ना उसको मैं आपने बेटे का शरी हो, और इसके सामने तो गाउं के सारे मौल भी हार जाएंगे अरे अब कुछ सोचा भी है, यह जज़बे को ही रोते रहोगे तुम हरे मा, खुणा के लिए मुझे उस मनहुस अरथ से बचा, बचा मुझे उस मनहुस अरथ से खुदा के लिए खुदा के लिए आजाद कर लो मुझे उसमन हुस औरत से वो रही वो काहिल कामचोद देखो क्या मूलटका है बैठी है उपर क्या कर रही है नीचे आ कि इद के दिन इसते नरा गुना है चला हो मैं नहीं यह तो छोटी सी बच्की है इसे तो इदी देनी पड़ेगी ने मेरी कोई इद नहीं है राजी कोई इद नहीं है मेरी जिन्दगी में तो सिर्फ गम के अंधेरे लिखे हैं नहीं तुम ऐसा क्यों सोच रही हूं दूप के साथ छाओं भी लगी रहती है कैसी दूप कैसी छाओं मेरी जिन्दगी में तो सिर्फ धुआ ही धुआ है सब ठीक हो जाएगा जुनी तेरे अच्छे दिन भी आएंगे हाँ जुनी अब तुम इस तरह ना सिर्फ अपने आपको मार दोगी बलके अब दी मौसा और मौसी को भी दुखी कर दोगी मैं तो उनके लिए दुख बनकर प जुन का चमन विरान हुआ है मैं बदनसीर जो अपना मुकद्र भी ना बरा सकी उनकी तक्दीर क्या सावार सकती हुआ है मैंने खुद अपने दिल को अर्मानों का कप्रस्टान बनाया है नहीं जुन ऐसा मत को हो कि देख सुन देख इद की खुशी में लड़कियों ने तुम्हारे लिखे गीत भी गाना शुरू कर दी लोब तो मेरे गीत गाएंगे ही लेकिन जाने किसको कब मालूम होगा कि मेरे प्यार का चमन तो कि जाने कब का उजार दिया था कि बनी, कि एल्ट सुन तुम्हार मेर था भी गाएंगे प्योच्य को एज से तुम्हार करों मुझक बार के बनार कैने कर गार तुम्हार था रच्षबावे थand richt来 मे था बप्योचन 찍 जाशroad है तुझे को प्यार करूँ मुझे को तेरी तमन्ना तुझे को प्यार करूँ मुझे को तेरी तमन्ना दिल को प्यार करूँ तुम क्या कहते हो मैं क्या सुनती हूँ तुम क्या कहते हूँ मैं क्या सुनती हूँ क्या इक्रार करूँ मुझे को तेरी तमन्ना तुझे को प्यार करूँ क्या सुनक तुम को तोर्का taraf हसो भाल रत्त्तमी को तेरी तोर्का ऑल ओॉ जवब धन्ना तुम क。」 झाल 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 बेटी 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 मेरी बेटी कैसे ही रात पर सुई थी क्या हो गया तुम्हें बाबा शायद में देर रा तक पड़ती रही फिर ना जाने कब मेरी आंख लग गई बाबा मेरी बहुती अजीब सा खौब देखा है खौब मेरी बेटी ने क्या खौब देखा है बाबा ना जाने क्यों ये अजीब सा खौब मुझे अक्सर दिखाई देता है बिटी हम कुछ तनों बाद पीर बाबा के पास हाजरी देने जाएंगे क्योंकि काफी तनों से पीर बाबा के दीदार नहीं किये ना इसलिए फिर सब टीक हो जाएगा हां बाबा शायद वहीं मेरे गम का मदावा होगा इंशाल्ला जलती तो मेरी है जो तुम्हारे लिए मैंने गोड़े का इंतिजाम नहीं किया क्या करें अपना घोड़ा तो बीमार है क्याको अरे क्या हुआ मेरी बेटी को, हाँ? मेरी बेटी बहुत थक गई हाँ, लेकिन शाम होने से पहले ही हमने वहाँ पहुचना है जी बाबा, ओ यहाँ थोड़ी देर आराम करते है, आज तो मैं भी बहुत थक गया हूँ और मेरी टांगें भी बहुत दुख रही है, सोचता हूँ बाबा के पास हाजिरी देने के बाद तो बस हकीम सुभान से भी मिलनों आप भी अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते, सारा काम आपको अकेले ही करना पड़ता है अरे बेटी, और करूं भी तो क्या अरे अरे बाद रही है कर दो कर दो कर दो कर दो कि अधा आड़ा झेल और यहां पर यह प्रते हैं कि मैं पूलत पर में आड़ा है कि अध्यों कि अध्यों है तो प्रता है तो किए बात है इतने कि गवराये हुए कूछ हाँ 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 है बुलो इतने गवराई हुए क्यों है कोई बात में है बाबा यह बांसरी बजा रहा था मुझे देकर खबर आया और वहां से भाग गया अरे तुम कमाल तुम हो इधर देखो तुम वहां से भाग के रहे थे और तुम ने अपी यह हालत क्या बना ली है कमाल जहरो कमाल मैं तुम्हें पानी पिलाती हूँ यह लोग यह वह कमाल तो नहीं है जो शेहर से आया था और नहीं तो क्या बाबा यह वही कमाल है लेकिन इसने अपनी हालत क्या बना रखे हैं बेते तुम्हारी तुप्रीयक तो भी आप तो ठीक है नहीं ठीक है नहीं ठीक है। कमाल कुछा तुमने अपनी एक्या हलध बनाई है। तुम कहां जा रहे थे। अजुआ कामाल ने तुम्हेत् है कुछ नहीं जो रहे हो। ओcular है कि अहाद, कि में रहाद, कि लुटतटस के जिर नख सू Mini आख सोका! में पहाद सोका! में पहाद सोका! में पहाद सोका! pastors कारद सोका! यह सब तो तकदीर का केल है जो आशों से लिखी जाए मैं वो प्रेम पहानी हूँ से कि हाजी गईया में गई से कि हाजी गईया में गई मेरे बाबुल के आंगन में आना होगा आजाओ मेरी दुम्पे मेरा गाना गाना होगा आजाओ हमको खाबू की दुनिया में हमको खाबू की दुनिया में जाना होगा आजाओ से कि हाजी गईया में गई से कि हाजी गईया में गई